आइए देखें कि इस प्रश्न में सेबों की संख्या और फलों की संख्या का अनुपात यानी कि रेशियो क्या है। कुछ देर के लिए इस वीडियो को पॉज करके इस प्रश्न को स्वयं हल करने की कोशिश करें। यहां कुल कितने सेब हैं? यहां पर दो, चार, छह, आठ, कुल आठ सेब हैं। और यहां पर कुल कितने फल हैं? यहां पर आठ सेब और तीन, छह, नौ और बारह, कुल बारह संतरे हैं। आठ जमा बारह हुए बीस, तो यहां पर कुल बीस फल हैं। इसलिए यह अनुपात है एट इज टू ट्वेंटी, यानी कि आठ अनुपात बीस। या अगर हम चाहें तो इसे चार से विभाजित यानी कि डिवाइड करके और सरल कर सकते हैं, क्योंकि आठ और बीस का महत्तम समापवर्तक यानी कि ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर चार है। इसलिए आठ भाग चार हुए दो और बीस भाग चार हुए पांच। इसलिए इसे दो अनुपात पांच या टू इज टू फाइव भी कह सकते हैं। लेकिन इसका मतलब क्या है? अगर हम इन फलों को समूहों में बराबर बांटना चाहें तो इन्हें चार समूहों में बांट सकते हैं। ये है पहला समूह, दूसरा, तीसरा और चौथा समूह। हम देख सकते हैं कि प्रत्येक समूह में प्रत्येक दो सेब पर फलों की संख्या पांच है और यहां पर हम अनुपात यानी कि रेशियो को भिन्न यानी कि फ्रैक्शन द्वारा भी प्रदर्शित कर सकते हैं, यानी कि हम इस अनुपात को दो बटा पांच के रूप में भी लिख सकते हैं। हमारे लिए यह जानना महत्वपूर्ण है कि यह भिन्न क्या प्रदर्शित कर रहा है। इससे हमें फलों में सेबों की संख्या का पता लग रहा है। या हम ऐसे भी कह सकते हैं कि कुल फलों का दो बटा पांच भाग सेब है। इस प्रकार हम अनुपात यानी कि रेशियो को भिन्न यानी कि फ्रैक्शन के रूप में भी प्रदर्शित कर सकते हैं। हम कह सकते हैं कि सेबों और फलों का अनुपात दो अनुपात पांच है या टू इज टू फाइव है। हम इसे इस तरह लिख सकते हैं या फिर हम इसे दो बटा पांच भी कह सकते हैं, जिसे कई बार टू इज टू फाइव पढ़ा जाता है। आप इस भिन्न को अनुपात के रूप में इस तरह भी पढ़ सकते हैं, कुल फलों का दो बटा पांच भाग सेब है।